हेलो, स्वागत है आपका क्लास-11th मैथ में। और बच्चों, जो आपकी एक्सरसाइज है 1.4 एनसीईआरटी, वो इसी ही टॉपिक पे जो आज हम पढ़ने जा रहे हैं उस पे बेस्ड है। तो आपको बहुत ही बारीकी से इस टॉपिक को समझना है और फिर उस एक्सरसाइज को करना है। तो चलिए, आज का जो टॉपिक है वो है समुच्चयों पर संक्रियाएँ, यानी कि ऑपरेशन ऑन सेट, कि आखिर कौन-कौन से ऑपरेशन जो है सेट पर लगते हैं। तो चलिए, सबसे पहला है आपके पास समुच्चयों का सम्मिलन, यानी यूनियन ऑफ सेट्स। तो बच्चों, यूनियन ऑफ सेट का मतलब ये होता है कि समुच्चय ए और बी, सपोज आपके पास दो सेट है ए और बी, तो जब हम उनका यूनियन निकालेंगे तो आपको एक नया सेट मिलेगा। और जो नया सेट मिलेगा बच्चों, उसके जो एलिमेंट होंगे यानी जो अवयव होंगे वो ए और बी के सभी अवयव से मिलकर बना होता है। ठीक है, तो चलिए, जैसे आपके पास एक एग्जाम्पल है A equal to A E I O U, ठीक है, एक सेट आपके पास है और दूसरा सेट आपके पास बच्चों ए आई यू। तो जो इसका यूनियन निकलेगा, तो मैंने जैसे अभी डेफिनेशन आपको बताई कि जो आपके पास नया सेट मिल, अ, मिलने वाला है वो क्या होगा, इन सेट के और इस सेट के सारे एलिमेंट से मिलकर बना होता है। ठीक है, तो देखो ए ई आई ओ यू, यहाँ पे मैंने क्या लिखा, A E I O U union A I U. तो देखो बच्चों, यहाँ पे ए आई यू, यहाँ पे भी है ए आई यू, तो ये रिपीट हो रहा है। तो आपको पता है कि जब हम कभी भी, अ, इसको रोस्टर फॉर्म में लिखते हैं तो सेट में कोई भी एलिमेंट को हम क्या नहीं करते, रिपीट नहीं करते। तो इसलिए मैंने लिखा नहीं, वैसे तो इसको हम ऐसे लिख सकते थे। देखिए यहाँ पे ए ई आई ओ यू, फिर ए आई यू, ठीक है। लेकिन यहाँ पे आप देख रहे होंगे कि ए आई यू और यहाँ पे भी है ए आई यू, ठीक है। तो यहाँ पे भी रिपीट हो रहा, तो हम क्या करेंगे, उसको वन टाइम ही लिखते हैं। तो ए यूनियन बी बराबर होगा आपका ए ई आई ओ यू। इसका बच्चों जो सेट बिल्डर फॉर्म में हम जब इसको लिखते हैं तो ए यूनियन बी इक्वल होता है एक्स। एक्स वो एलिमेंट का जो समुच्चय है जो ये तो ए से बिलोंग करेगा या बी से या फिर दोनों से, ठीक है, मतलब दोनों के एलिमेंट उसमें शामिल हो सकते हैं। यहाँ पे देखिए, जैसे इसका एग्जांपल ये है, ये जो, जो आपके पास जो रिजल्ट आया यानी जो एक्स है, ये पूरा इसको मैं एक्स कंसिडर करूंगा, वो किससे बिलोंग कर रहा है, ए से। क्यों? क्योंकि देखो ए ई आई ओ यू क्या है आपका खुद क्या है बच्चों, ए वन, ए है, ठीक है। इसको हम वेन डायग्राम से ऐसा दिखाएंगे कि आपके पास सपोज ये कोई सेट है, एक रेक्टेंगुलर आप देख रहे होंगे शेप, इसको मैं बोलूँगा यू, अ, यू से इसको रिप्रेजेंट कर रखा है, इसे बोलता हूँ यूनिवर्सल सेट। इसके अंदर बहुत सारे एलिमेंट है। तो सपोज ये आपके पास दो सेट है यहाँ पे ए और बी, तो उनका जो पूरा मैंने डार्क कर रखा है, यानी कि जो जितने भी एलिमेंट ए और बी में होंगे उनका कॉमन पोर्शन भी, उनका ये वाला साइड वाला भी और इस बी का ये साइड वाला, क्या कहलाएगा आपका ए यूनियन बी कहलाएगा। तो बच्चों इसमें जो है कुछ प्रॉपर्टीज़ है यूनियन की, चलिए उनकी बात करते हैं। पहली प्रॉपर्टी है A union B equal to B union A, जिसे हम कम्यूटेटिव लॉ भी कहते हैं। यानी कि जैसे आपने छोटी क्लासेस में पढ़ा होगा कि A plus B equal to B plus A होता है, ठीक है, तो इसे बोलते हैं हम कम्यूटेटिव लॉ। दूसरा है आपके पास ए यूनियन बी ब्रैकेट के अंदर यूनियन सी इक्वल टू होगा ए यूनियन, मतलब ए को हमने हटा दिया और फिर बी यूनियन सी का हमने क्या बना दिया, एक ग्रुप बना दिया, इसे बोलते हैं हम सहचर्य नियम यानी एसोसिएटिव लॉ हम इसे कहते हैं। थर्ड है बच्चों A union phi equal to A, क्योंकि फाई मीन्स नल सेट, और जब हम किसी नल के सेट के साथ किसी भी सेट का जिसमें कोई एलिमेंट हो, यानी कि जो क्या हो, नॉन एम्प्टी हो, ठीक है, तो उससे बोलते हैं तत्समक नियम यानी आइडेंटिटी लॉ, ठीक है। अगला है ए यूनियन ई, अगर सेम एलिमेंट इसमें है और सेम एलिमेंट क्योंकि दोनों एक ही जैसे हैं तो उसका रिजल्ट क्या आएगा आपका, ए आएगा, इसे बोलते हैं वर्ग सम नियम यानी आइडेम्पोटेंट लॉ बोलते हैं। अगला है बच्चों आपके पास अगर एक यूनिवर्सल सेट यू है उसका यूनियन हम किसी भी सेट के साथ करते हैं तो यूनिवर्सल सेट ही आता है, ठीक है, यू का नियम यानी यूज लॉ हम इसे बोलते हैं, ठीक है बच्चों। चलिए अगला है आपके पास समुच्चयों का सर्वनिष्ठ यानी इंटरसेक्शन ऑफ सेट, ठीक है। दूसरी प्रॉपर्टी है कि हम कैसे दो सेट का इंटरसेक्शन फाइंड आउट करेंगे, तो इसकी डेफिनेशन जो है ये है कि अगर उन सभी अवयव एलिमेंट का समुच्चय यानी सेट जो ए और बी दोनों का उभयनिष्ठ होगा, जैसे इसका नाम ही है कि सर्वनिष्ठ यानी जो इंटरसेक्शन निकालेंगे हम, ठीक है, दो सेट आपके पास ए और बी, ए और बी, और उन दोनों में जो एलिमेंट कॉमन होंगे, जो एलिमेंट क्या होंगे, कॉमन होंगे, वही क्या कहलाएँगे आपके, जो नया सेट मिलकर बन के आएगा उसको हम क्या बोलेंगे बच्चों, ए और बी का इंटरसेक्शन बोलते हैं। तो उसका जो प्रतीक चिन्ह है उसको हम कर सकते हैं, ये आप देख रहे हैं ए इंटरसेक्शन, ए देखो उल्टा है ना, यूनियन तो आपने यू बनाया था, यू इसका उल्टा, ठीक है। तो A intersection B equal to होगा एक्स, यानी कि वो सारे एक्स जो ये तो बिलोंग करेंगे ए में और यानी एंड एक्स बिलोंग करेंगे बी में। तो देखो यहाँ पे उभयनिष्ठ क्या होगा, सपोज ये कोई सेट ए है, ये सेट क्या है, बी है, तो इसके बीच का जो पोर्शन आपको दिख रहा है ना, ये वाला ब्लैक जो मैंने कर रखा सेटेड, उसी को हम क्या बोलेंगे, ए इंटरसेक्शन बी कहेंगे। चलो एक एग्जांपल से समझते हैं कि सपोज आपके पास ए इक्वल टू है one two three four five element, ठीक है, उसके अंदर क्या है one two three four five, और बी सेट है उसके अंदर एलिमेंट है वन थ्री नाइन ट्वेल्व। तो बच्चों ए इंटरसेक्शन अगर बी निकालोगे तो मैंने कहा कि जो कॉमन होगा दोनों में, तो देखो कॉमन क्या क्या है one two three four five intersection one three nine twelve. तो कॉमन क्या है, जो आपके पास दोनों में जो शामिल होंगे वही क्या कहलाएगा, उन दोनों उन दोनों सेट्स का इंटरसेक्शन कहलाएगा। तो देखो यहाँ पे वन है, यहाँ पे भी वन है, वन आ जाएगा, यहाँ पे टू है, यहाँ पे यहाँ पे टू है, नहीं है तो टू नहीं आएगा, थ्री है यहाँ पे, हाँ है तो थ्री आ जाएगा, यहाँ फोर है, यहाँ फोर नहीं है, फाइव है, यहाँ फाइव नहीं है, यहाँ ट्वेल्व नाइन है लेकिन यहाँ नहीं है, तो हम क्या करेंगे वन थ्री को ही क्या मानेंगे, आंसर मानेंगे, यानी कि जो ए इंटरसेक्शन बी आएगा वो आएगा वन थ्री। अगला है बच्चों आपका तीसरी प्रॉपर्टी है असंयुक्त समुच्चय यानी डिसजॉइंट सेट। बच्चों डिसजॉइंट का मतलब होता है कि जब दो सेट ए और बी में कोई भी अवयव उभयनिष्ठ नहीं है, यानी कोई भी कॉमन नहीं आएगा, तो उस कंडीशन में क्या होगा आपका, वो दोनों ही समुच्चय यानी कि जो सेट है वो क्या कहलाएँगे, असंयुक्त समुच्चय कहलाएँगे। तो इसका एग्जाम्पल है, सपोज आपके पास एक हमने ये यूनिवर्सल सेट बना रखा जो रेक्टेंगल और बॉक्स बॉक्स आपको दिख रहा है, उसमें दो सेट है ए और बी, कहीं कॉमन है यानी कि ए यहाँ है, यहाँ पे बी है, कोई कॉमन नहीं आ रहा ना कोई एलिमेंट भी, तो उस कंडीशन में हम क्या बोलेंगे, A intersection B equal to five, यानी कि आपको फाइव मिल रहा है, कुछ नहीं मिल रहा। इसका एग्जाम्पल ये हो सकता है कि सपोज ए बराबर मैंने लिखा सेट वन टू थ्री और बी बराबर मैंने लिखा फोर फाइव सिक्स, ठीक है। तो बच्चों अगर आप एक ए का बी के साथ इंटरसेक्शन करोगे तो आपको क्या मिलने वाला है, फाइव मिलने वाला। क्यों? क्योंकि वन टू थ्री यहाँ है और यहाँ फोर फाइव सिक्स है, तो कोई भी कॉमन नहीं है। तो ऐसी केस में हम क्या बोलते हैं, इसे डिसजॉइंट सेट बोलते हैं। चलो बच्चों नेक्स्ट प्रॉपर्टी पढ़ते हैं फोर्थ नंबर की, समुच्चयों का अंतर यानी कि डिफरेंस ऑफ सेट्स। तो बच्चों डिफरेंस ऑफ सेट की डेफिनेशन जो मैंने यहाँ पे लिखा रखी है वो है दो समुच्चयों का अंतर वहाँ समुच्चय, यानी कि अगर आप दो समुच्चय आपके पास ए और बी और उनका आप अंतर निकालेंगे यानी डिफरेंस निकालेंगे बच्चों, जो तो क्या निकला, एक नया जो सेट बनेगा उसमें क्या होगा, ए के एलिमेंट तो होंगे किंतु बी के नहीं होंगे। और इसका जो नोटेशन है लिखने का वो बच्चों होता है ए माइनस बी। जैसे आपको यहाँ पे दिख रहा है ए माइनस बी, इसका क्या है, एक नोटेशन है, प्रतीक चिन्ह है। तो इसको भी एक एग्जाम्पल के थ्रू हम समझते हैं कि कैसे हम दो जो सेट है उनका डिफरेंस निकाल सकते हैं, दो समुच्चयों का अंतर हम निकाल सकते हैं। तो चलिए देखते हैं। ए इक्वल टू सपोज आपके पास एक सेट है one two three four five है, ठीक है बच्चों। बी इक्वल टू बच्चों आपके पास टू फोर। तो अकॉर्डिंग टू डेफिनेशन उसने कहा आपसे ए माइनस बी जो निकलेगा उसमें क्या होगा, ए के एलिमेंट, रिजल्ट जो थर्ड सेट निकलेगा आपको जो रिजल्ट के फॉर्म में, उसमें जो एलिमेंट होंगे वो ए के होंगे, बी के नहीं। तो इसका मतलब ये हुआ कि जो बी के एलिमेंट है उनको क्या होना पड़ेगा, डिलीट करना पड़ेगा हमें, ठीक है, दोनों सेट से। तो देखिए यहाँ पे क्या है, one two three four five है, यहाँ पे क्या है बी सेट में क्या है टू फोर, तो मैं क्या करूँगा इस से टू से टू कैंसिल करूँगा, फोर से फोर कैंसिल करूँगा समझने के लिए। तो जो रिमाइंडर आपके पास बचेगा, जो बचेगा शेष, वही आपका नया सेट बनेगा और जिसको हम कहेंगे ए माइनस बी, यानी कि वन थ्री फाइव। तो वन थ्री फाइव, तो यही कह रहा था डेफिनेशन में, उसने क्या कहा, चेक कर लो एक बार, ठीक है। उसने क्या बोला आपसे कि अगर आपके पास दो सेट हैं तो जो उनका डिफरेंस होगा, जो डिफरेंस आएगा यानी जो रिजल्ट आएगा उसमें जो एलिमेंट होंगे वो पहले सेट से मिलेंगे, दूसरे सेट से नहीं। इसका मतलब जो दूसरे सेट के एलिमेंट है उनको हमें क्या करना पड़ेगा, यहाँ से रिमूव करना पड़ेगा, डिलीट करना पड़ेगा, जो आपको मिलेगा वन थ्री फाइव। क्लियर। अगला है बच्चों आपके पास फिफ्थ है समुच्चय का पूरक यानी कॉम्प्लीमेंट ऑफ सेट। तो कॉम्प्लीमेंट ऑफ सेट बच्चों ये होता है कि यदि कोई आपके पास एक यूनिवर्सल सेट है you suppose, ठीक है, तथा समुच्चय कोई ए है, कोई सेट ए है, तो अगर मुझे इसका कॉम्प्लीमेंट निकालना है तो कॉम्प्लीमेंट का मतलब ये हुआ तो उसको हम ए डैश से शो करते हैं।
यूनिवर्सल सेट में से उसको हम सब्ट्रैक्ट कर देंगे, यानी you minus ए कर देंगे, तो जो रिजल्ट निकलेगा आपके पास वही क्या कहलाएगा, उसका कॉम्प्लीमेंट कहलाएगा उस सेट का, यानी ए का। तो जैसे सपोज मतलब आपके पास एक यूनिवर्सल सेट है, जो रेक्टेंगुलर बॉक्स आपको दिख रहा है, उसमें से मैंने ये ए के जितने एलिमेंट है उनको हटा दिया है, तो वो क्या कहलाएगा, ए का इस सेट का कॉम्प्लीमेंट कहलाएगा, और उसको हम ए डैश से निरूपित करते हैं, ए डैश से शो करते हैं। तो you minus ए, जैसे मैंने अभी इसमें फॉर्मूला लगाया था, जो रूल वही लगाएगा कि ए के एलिमेंट को हम डिलीट कर देते हैं, one three five seven nine को यहाँ से कट कर लीजिए, जो रिमाइंडर बचेगा वही, यानी कि two four six eight ten बचेगा। यही आपका क्या बनेगा, कॉम्प्लीमेंट सेट बनेगा किसका, ए का। बच्चों होप कि आपको ये वीडियो समझ में आई होगी। कोई अगर दिक्कत है तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। Thank you, thank you so much.